नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 4 मई 2021 के daily news एनालिसिस में आपका स्वागत है। 6-7 important न्यूज़ है, देखते हैं क्या क्या है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में एक important न्यूज़ निकल के आ रही है, climate change causing shift in earth axis. अब देखिए, ये एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स न्यूज़ है, काफ़ी ट्रिकी न्यूज़ है। इसका थीसिस करने पे जाओगे तो आपका दिमाग जाएगा घूम। इस प्रकार की मैंने पहले बहुत सी वीडियो बनाई है, ज़्यादा लोगों ने देखा तक नहीं, हज़ार लोगों तक ने उन्होंने नहीं देखा इस, इस प्रकार की वीडियोस को। तो बहुत बेसिक सेंस में यहाँ पे ये न्यूज़ क्या है ये मैं आपको बता रहा हूँ। एक स्टडी पब्लिश हुई है geophysical research letters of the American geophysical union में। इसने ये बोला है कि भैया ग्लेशियर की मेल्टिंग की वजह से, अब ग्लेशियर्स मेल्ट क्यों हो रहा है? क्लाइमेट चेंज की वजह से, चूंकि ग्लोबल टेम्परेचर राइज हो रहा है, तो ग्लेशियर्स के मेल्टिंग की वजह से जो प्लेनेट की एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो मूव कर रही है सिंस 1990s। अब ये बड़ा अजीब लगेगा आपको यार, प्लेनेट का एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो इधर देखो ये आपको अर्थ नजर आ रहा है, ओके, सीधे अर्थ से एक लाइन खींच दी जाए तो कुछ ऐसी निकलेगी, बट एक्चुअली में नॉर्थ पोल यहाँ है, साउथ पोल यहाँ है, और इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अराउंड अर्थ ऐसे घूमता है। ठीक है भाई, ये है axis of rotation. Axis of rotation कब बदलेगी? जब ये जो ऐसे आपको एक्सिस नजर आ रही है कुछ ऐसी हो जाए या कुछ ऐसी हो जाए, तो ये कहा जा रहा है कि जो अर्थ की एक्सिस ऑफ रोटेशन है ये मूव कर रही है। किसकी वजह से? तो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो ग्लेशियर्स मेल्ट कर रहे हैं उसकी वजह से मूव कर रही है। नहीं समझ में आया होगा, अभी समझाता हूं, थोड़ा सा आप पेशेंस रखिए। 1990 से आप देखोगे कि अर्थ की एक्सिस ऑफ रोटेशन मूव कर रही है, मतलब कि जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल है और जो ज्योग्राफिकल साउथ पोल है वो मूव कर रहा है। मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ तो मूव करता ही है, ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल और ज्योग्राफिकल साउथ पोल भी यहाँ पे आपको मूव करता हुआ नजर आ रहा है। अब इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे बात करते हैं, ये जो अर्थ का जो एक्सिस है इसके मूवमेंट के चलते जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है उसके मूवमेंट के चलते डेली मर्रा की जिंदगी में कोई फर्क नहीं आता है, लेकिन जो दिन का लेंथ है या जो रात की लेंथ है ये कुछ मिली सेकेंड से बदल सकती है। अगर आप बात करो, चूंकि मैं आपको ये बता दूं अर्थ की जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो शिफ्ट कर रही है, बट बहुत माइनर शिफ्ट कर रही है। जितना बड़ा आप कह सकते हो अर्थ का सरकमफ्रेंस है या सरफेस एरिया, उस रिस्पेक्ट में जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल का जो मूवमेंट है वो बहुत माइन्यूट है। ठीक है भाई, अब सबसे पहले तो समझना ये कि एक्चुअली में ये मूव कर क्यों रही है। तो देखिए, पोल्स की लोकेशन यहां पे फिक्स नहीं है। ये जो एक्सिस है ये मूव करती है उस हिसाब से जिस हिसाब से अर्थ का मास डिस्ट्रीब्यूटेड है अराउंड द प्लेनेट. ये जो पूरा हमारा अर्थ प्लेनेट है, इस अर्थ प्लेनेट का जो मास है वो जिस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड है और उसके डिस्ट्रीब्यूशन में जिस हिसाब से चेंज आ रहा है उसकी वजह से आपकी ये जो अर्थ एक्सिस है ये भी थोड़ी बहुत मूव करती रहती है।
और जब अर्थ की एक्सिस मूव करती है तो पोल्स मूव करते हैं। पहले एक्सिस ये थी तो नॉर्थ पोल यहाँ था और साउथ पोल यहाँ था। जब एक्सिस ये हो गई तो नॉर्थ पोल यहाँ पहुँच गया, साउथ पोल यहाँ पहुँच गया। तो नॉर्थ पोल यहाँ से निकल के यहाँ पहुँचा, साउथ पोल यहाँ से निकल के यहाँ पहुँचा। तो एक्सिस, अर्थ एक्सिस के मूव करने की वजह से नॉर्थ और साउथ पोल कैसे मूव किए, ये बात तो देखिए आपको समझ में आ गई होगी। अब समझिए, अर्थ के अंदर जो मास है, अर्थ का जो मास है, अर्थ के सरफेस पे जो मास है, उसके चेंजेस के चलते आप देखोगे कि अर्थ की एक्सिस माइन्यूटली अपने आप को चेंज करती रहती है, जिसकी वजह से ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ मूव करते रहते हैं। ठीक है भाई, तो उसके रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि जो पोलर मोशन होता है वो किन किन चीज़ों की वजह से होगा, हाइड्रोस्फीयर की वजह से होगा, एटमॉस्फेयर की वजह से होगा, ओशंस की वजह से होगा और सॉलिड अर्थ की वजह से होगा। हाइड्रोस्फीयर क्या है, तो भाई जितनी भी वाटर बॉडीज हैं हमारे अर्थ के सरफेस वो हाइड्रोस्फीयर है। एटमॉस्फेयर तो भाई हवा का दबाव हमारे अर्थ के सरफेस के ऊपर कैसे पड़ रहा है वो, ओशंस हमारे समुंदर, एक्चुअली ओशंस हाइड्रोस्फीयर का पार्ट है, सॉलिड अर्थ। सॉलिड अर्थ में जो इंटीरियर अर्थ का हिस्सा है जहाँ पे core mantle, core, core mantle crust ये सब आते हैं, इन सब चीजों के मास रीडिस्ट्रीब्यूशन की वजह से भी ये अर्थ एक्सिस चेंज होती है। तो हमारे अर्थ की फिजिकल फीचर्स, ज्योग्राफिकल फीचर्स, हमारे अर्थ की वाटर बॉडीज, हमारे अर्थ के इंटीरियर में जो है, जो हवा हमारे अर्थ के ऊपर प्रेशर डाल रही है, उन सब चीज़ों के चलते जब मास का रीओरिएंटेशन होगा अर्थ की सरफेस पे, तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई अर्थ एक्सिस चेंज हो सकती है। लेकिन ये बहुत स्लो प्रोसेस है। एक सेकंड के लिए आपके दिमाग में आएगा कि भाई एटमॉस्फेयर कैसे फर्क डाल सकता है हमारे अर्थ के एक्सिस पे। तो एटमॉस्फेयर लगातार बहुत से प्रोसेसेस कर रहा है अर्थ के सरफेस पे, इरोजन का प्रोसेस, वेदरिंग का प्रोसेस, कंसोलिडेशन का प्रोसेस, ठीक है ना। पानी बरसता है, उसके चलते पानी किसी एक जगह पे है, किसी एक जगह पे नहीं है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं दोस्तों, बहुत कॉम्प्लेक्स इंटरप्ले है यहाँ पे अलग-अलग फोर्सेस का। तो hydrosphere, atmosphere, ocean, solid earth, इसके चलते कहीं ना कहीं पोलर मोशन होता था। कहीं ना कहीं अर्थ के मास के रीओरिएंटेशन के चलते अर्थ एक्सिस बदलती थी और पोल्स मूव करते थे। अब यहाँ पे क्लाइमेट चेंज भी एक रीजन जुड़ गया, क्योंकि जब क्लाइमेट चेंज हुआ तो क्लाइमेट चेंज के चलते हुआ क्या कि टन्स ऑफ ग्लेशियल आइस पिघल गई, आर्कटिक ओशन में भी पिघली, एंटार्क्टिका के पास भी पिघली, और उसके चलते जो पानी ग्लेशियर्स के फॉर्म में नॉर्थ पोल और साउथ पोल के पास लगातार कई सौ सालों से जमा हुआ था, वो पिघल के, जो बर्फ जमी हुई थी वो पिघल के पानी में बदल गई और पानी बह के दूर चला गया। तो उसके चलते जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन था अर्थ की सरफेस के ऊपर वो बदल गया, और इस मास के डिस्ट्रीब्यूशन के बदलने के चलते भी एक इफेक्ट आया है हमारी अर्थ एक्सिस की shifting में। फिर यहाँ पे एक फैक्ट देखिए, 1995 से लेके 2020 तक जो एवरेज स्पीड रही है हमारी पोल shifting की, ये 17 गुना रही है उस average speed of pole shifting की जो 1981 से 1995 में देखने को मिला। तो 1981, उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस में जिस स्पीड पे पोल shifting हुई है एवरेज प्रति ईयर, उससे 17 गुना तेज हुई है उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 2020 में। और पिछले चार डेकेड्स में पोल्स चार मीटर इन डिस्टेंस मूव की हैं। तो ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड न्यूज़ है, नहीं समझ में आई हो तो फिर से सुनिए, समझ में आ जाएगा। जनरल स्टडीज पेपर वन में ज्योग्राफी में और general issues on environmental ecology biodiversity और क्लाइमेट चेंज में ये न्यूज़ आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे लक्ष्मीकांत पॉलिटी कंप्लीटेड है, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीटेड है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स अपलोड हो रही है, सतीश चंद्र की मिडिल हिस्ट्री अपलोड हो रही है, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, एनसीईआरटी सिक्स से ट्वेल्थ में कंप्लीट करवा रहा हूँ, कुछ हो गई हैं कुछ बाकी हैं। अच्छा लगे तो ज्वाइन बटन दबा सकते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, अलग अलग प्रकार से आपसे जुड़ने की कोशिश करूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, मेरे लेक्चर्स की पीडीएफ और मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन दोनों आपको Telegram Group में मिल जाएगी। Next, Asian Development Bank outlook 2021। Asian development outlook 2021 ने क्या बोला है कि इंडियन इकोनॉमी 11% से बढ़ सकती है current financial year. Current financial year मतलब 2021-22, यानी 1 अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें इंडिया की इकोनॉमी 11% से बढ़ सकती है। लेकिन अभी रिसेंटली जो second wave of corona infection चल रही है वो कहीं ना कहीं इंडिया की इकोनॉमिक रिकवरी को रिस्क में डाल सकता है। कितना रिस्क में डालेगा ये आगे आने वाले कुछ महीनों में क्लियर होगा। तो याद रखिएगा, ये जो एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट निकलती है कौन रिलीज करता है? एशियन डेवलपमेंट बैंक रिलीज करता है। फिर ये बोलता है कि जो एशिया है, इस एशिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ये 7.3% होगी इस फाइनेंशियल ईयर में, यानी 2021-22 में, चूंकि ग्लोबल रिकवरी हो रही है और कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन्स पे भी प्रोग्रेस हो रही है। अगर आप देखोगे तो लास्ट ईयर यानी कि 2020-21 में जो पूरा एशिया रीजन था उसकी इकोनॉमी 0.2% से कॉन्ट्रैक्ट की थी, इंडिया की तो 10% से कॉन्ट्रैक्ट की थी, लेकिन इंडिया में रिकवरी 11% की और एशिया में रिकवरी 7.3% की है। ठीक है भाई, तो ज़्यादातर डेवलपिंग एशिया की जो कंट्रीज हैं जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का पार्ट है, उनके यहाँ पे हेल्दी रिकवरी देखने को मिलेगी। इस रिस्पेक्ट में बात की जाए तो एशियन डेवलपमेंट के बारे में कुछ बेसिक जानकारी जानते हैं। ये एक रीजनल डेवलपमेंट बैंक है जो 1966 में स्टैब्लिश हुआ था। इसमें 468 मेंबर्स हैं, इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर है। 49 मेंबर्स एशिया और पैसिफिक के हैं, 19 फ्रॉम आउटसाइड है। ठीक है भाई, social and economic development of Asia and Pacific का आप कह सकते हो टारगेट है एशियन डेवलपमेंट बैंक का। हेडक्वार्टर्स है एशियन डेवलपमेंट बैंक के मनीला फिलीपींस में। As of thirty first of December 2019 Asian development bank में सबसे ज़्यादा ओनरशिप किसकी है? तो जापान की ओनरशिप है 15.6%, यूएस की ओनरशिप है 15.6%, पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की 6.4%, इंडिया की 6.3%, ऑस्ट्रेलिया की 5.8%। यही तो रीज़न है दोस्तों वर्ल्ड बैंक में और एशियन डेवलपमेंट बैंक में चाइना इतनी बड़ी इकोनॉमिक ताकत होने के बाद भी अपने पार्टनरशिप को बढ़ा नहीं पा रहा था। इसीलिए तो चाइना ने ये न्यू डेवलपमेंट बैंक और ब्रिक्स बैंक खोले हैं ताकि चाइना कुछ ऐसे मल्टीलेटरल बैंक्स को डेवलप कर सके जिसके चलते उसकी इकोनॉमिक क्लाउड दुनिया भर में बढ़ जाए। वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक में तो चाइना की इकोनॉमिक एंगेजमेंट को एक लिमिट से ज्यादा वेस्टर्न कंट्रीज ने बढ़ने ही नहीं दिया। जनरल स्टडीज पेपर 3 में important international institutions, agencies and their structure mandate में ये न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं 8 कोर इंडस्ट्रीज आउटपुट। देखिए मार्च 2021 में ये जो 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं इसका आउटपुट 6.8% से बढ़ा है। पिछले 32 महीनों में सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट इस बार मार्च 2021 में देखने को मिला है। इन 8 कोर इंडस्ट्रीज में क्या-क्या आता है? Coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertiliser, steel, cement and electricity. ठीक है भाई, तो ये जो 8 कोर आप कह सकते हैं सेक्टर है, coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertiliser, steel, cement और इलेक्ट्रिसिटी, इसमें 6.8% का ग्रोथ देखने को मिला है मार्च 2021 में। ये जो ग्रोथ है ये किसके कंपैरिजन में? मार्च 2021 की ये ग्रोथ मार्च 2020 के कंपैरिजन में। अब यहाँ पे बेस इफेक्ट आ जाता है। कुल मिला के इसको एक बड़ा अच्छा इंडिकेटर बताया जा रहा है, बट एक्चुअली में अच्छा इंडिकेटर नहीं है। मार्च 2020 में ये 8 इंडस्ट्रीज 8.6% से नीचे घटी थी, तो जो एब्सोल्यूट फिगर था मार्च 2020 का वो कम था, तो उसके रिस्पेक्ट में आपको 6.8% की ग्रोथ देखने को मिल रही है मार्च 2021 में। चूंकि मार्च 2020 में ये इंडिकेटर्स नीचे गिरे थे तो मार्च 2020 में आपको बढ़े हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप बात करो पूरे इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की, तो उस पूरे इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में ये 8 इंडस्ट्रीज का वेट है 40.27% का। ओके, अगर आप बात करो पूरे साल की, पूरे फाइनेंशियल ईयर की बात करो 2020-21 की, तो 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 तक इन 8 सेक्टर्स का जो आउटपुट था वो 7% घटा था, ठीक है ना, विद रिस्पेक्ट टू कौन सा, विद रिस्पेक्ट टू 2019-20 के डाटा के। तो 2019-20 के फाइनेंशियल ईयर से अगर आप 2020-21 के फाइनेंशियल ईयर को कंपेयर करो इन 8 सेक्टर्स के डाटा को, तो 7% की गिरावट थी, कॉन्ट्रैक्शन था। वहीं पे अगर आप 2019-20 के डाटा को 2018-19 के डाटा से कंपेयर करो तो 0.4% का इंक्रीज था इन 8 इंडस्ट्रीज में। ये बस कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स दिए जाते हैं। देखिए जब भी इन 8 कोर इंडस्ट्रीज की या इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की कोई रिपोर्ट आती है तो इस प्रकार के इकोनॉमिक कंपैरिजंस आते ही हैं। बेस इफेक्ट की बात क्या होती है? तो बेसिकली बेस इफेक्ट की बात ये होती है कि कंपैरिजन के लिए, रेफरेंस के लिए आप क्या पैरामीटर यूज कर रहे हो। तो चूंकि मार्च 2021 की 6.8% की ग्रोथ निकालने के लिए हमने पैरामीटर यूज किया मार्च 2020 का डाटा। अभी मार्च 2020 का डाटा तो गिरा था 8.6%, इसलिए हमको मार्च 2021 का डाटा बढ़ा हुआ नजर आ रहा है। And this is basically base effect कि जब आप कंपैरिजन ही एक छोटी क्वांटिटी से कर रहे हो तो आपको एब्सोल्यूट इंक्रीज तो परसेंटेज टर्म्स में ज्यादा ही नजर आएगा। समझ गए?
फिर बात करते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की। It is basically an indicator that measures the change in the volume of production of industrial products during a given period. ठीक है भाई, इसको कंपाइल और पब्लिश कौन करता है? तो national statistical office, ministry of statistics and programme implementation index of industrial production को कंपाइल करता है। यहाँ पे ये एक कंपोजिट इंडिकेटर है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। इसके अंदर आठ और इंडस्ट्रीज आती हैं जिसको बेसिकली कोर इंडस्ट्रीज बोला जाता है, जिसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे ये न्यूज निकली है। ये जो पूरा का पूरा इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, यहाँ पे ब्रॉड सेक्टर्स कौन कौन से? माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रिसिटी। यूज बेस्ड सेक्टर्स कौन कौन से? Basic goods, capital goods and intermediate goods. और इन्हीं सेक्टर्स में पूरे के पूरे इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को तोड़ दिया गया। बेस ईयर क्या है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का? 2011-12। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में Indian economy and issues related to planning, mobilisation of resources, growth, development and employment में ये चीज आपको काम आएगी। Effect of liberalisation of economy, इसमें भी ये न्यूज आपको काम आएगी। इस रिस्पेक्ट में दोस्तों अगर आप इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में और इंडेक्स ऑफ एट कोर इंडस्ट्रीज के बीच के फर्क को समझना चाहते हैं तो इस पहली वीडियो को देखिए। इस पहली वीडियो को टाइटल देखिए, what is index of industrial production, index of eight core industries and annual survey of industries. तो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में और index of eight core industries में क्या फर्क है, इन दोनों रिपोर्टों को कौन पब्लिश करता है, किस समय पे ये रिपोर्टें एक साल में पब्लिश होती हैं, एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज किस प्रकार से काम करता है, ये पूरी जानकारी आपको इस 18 मिनट की वीडियो में मिल जाएगी। आप इस वीडियो को देख लीजिए, अगर आपने देख रखी है वेल एंड गुड, नहीं देखी है तो ये वीडियो आपके नॉलेज और एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से काफी काम की है। चलिए अपनी अगली न्यूज पे चलते हैं। Xylophis Deepaki, एक छोटा स्नेक मिला है, टाइनी स्नेक मिला है जिसकी लेंथ केवल 20 सेंटीमीटर की है और इसके ऊपर इरिडिसेंट स्केल्स हैं, कुछ इस प्रकार का आपको स्नेक नजर आएगा। ओके, इसका नाम दिया गया है Xylophis Deepaki. ओके, ये पहले कहां मिला था? एक कोकोनट प्लांटेशन में मिला था कन्याकुमारी में, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि ये जो स्नेक पहली बार जब कन्याकुमारी में मिला था कोकोनट प्लांटेशन में, ये एक्चुअली में तमिलनाडु में बहुत जगहों पे पाया जाता है। तमिलनाडु की एक इंडेमिक स्पीशीज है, मतलब बेसिकली ये नेचुरली तमिलनाडु में नेचुरली पाया जाता है, दुनिया भर में और कहीं नहीं पाया जाता, तमिलनाडु में ही पाया जाता है। उसके बाद अगर आप बात करो तो इसको वेस्टर्न घाट्स के कुछ और सदर्न इलाकों में देखा गया है। इस स्पीशीज का नाम पहले ही पड़ चुका है, जो इंडियन हर्पेटोलॉजिस्ट थे दीपक वीरप्पन साहब, इनके नाम पे स्पीशीज का नाम पड़ा है। दीपक वीरप्पन साहब को माना जाता है, इनके कंट्रीब्यूशन को माना जाता है in erecting a new sub family Xylophinae to accommodate wood snakes. तो वुड स्नेक के ऊपर काफी थीसिस की है यहाँ पे दीपक वीरप्पन साहब ने, इन्होंने एक नई फैमिली स्नेक्स की ढूंढी जिसका नाम है जाइलोफिने, और इसीलिए बेसिकली आप कॉमन नेम लेते हैं इस पर्टिकुलर सांप के लिए जो अभी मिला है, दीपक वुड स्नेक।
हर्पेटोलॉजी क्या है? हर्पेटोलॉजी जूलॉजी की वो ब्रांच है जो कि रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस के साथ डील करती है। वुड स्नेक्स की बात की जाए तो ये जो स्नेक मिला 20 सेंटीमीटर एक प्रकार का वुड स्नेक ही है। वुड स्नेक हार्मलेस होते हैं, सब फॉसोरियल होते हैं। सब फॉसोरियल आप समझ सकते हो कि जो डिग करके जमीन को, जमीन के अंदर जाके रह सकते हैं। तो बेसिकली जब भी आप सॉइल को डिग करते हो फार्म्स में या वेस्टर्न घाट्स के फॉरेस्ट में जब कभी पेड़ वगैरह काटे जाते हैं तो उनके सॉइल्स के अंदर से कभी-कभी ये वुड स्नेक्स या फिर ये जाइलोफिस दीपाकी मिल जाता है। जाइलोफिस दीपाकी क्यों? क्योंकि भाई दीपक वीरप्पन के नाम पे इसका नाम पड़ा है। तो बेसिकली इस स्पेशीज को याद रखिएगा, क्योंकि ये न्यूज़ में है तो प्रीलिम्स में यूपीएससी के या किसी भी यूपीपीसीएस के एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये जो पर्टिकुलर स्पेशीज है अर्थवॉर्म्स खाती है, कुछ दूसरे इन्वर्टिब्रेट्स भी खाती है। इसके क्लोज रिलेटिव्स मिलते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, साउथ ईस्ट एशिया में। ओके, इसके क्लोज रिलेटिव्स ऐसा बोला जाता है आर्बोरियल है, मतलब ट्रीज में पाए जाते हैं। तो भले ही ये Xylophis Deepaki इरिडिसेंट स्केल्स ये सब फॉसोरियल है, इसके साथ के जो रिलेटिव्स हैं ये फॉरेस्ट में ट्रीज पे भी पाए जाते हैं। ओके, जनरल स्टडीज पेपर 3 में बायोडाइवर्सिटी में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है operationsamudrasetu 2। अभी operationsamudrasetu 2 है तो पहले 1 के बारे में जान लीजिए। operationsamudrasetu 1 लॉन्च किया गया था मई 2020 में। क्या काम था इसका? To repatriate Indian citizens from award during from abroad during COVID nineteen. Covid nineteen के समय पे वो भारतीय नागरिक जो किसी दूसरे देश में फंस गए थे उनको वापस लाना देश में, ये काम था समुद्र सेतु 1 का। समुद्र सेतु 1 3992 इंडियंस को भारत वापस लाया था सेफली। इस प्रकार की इवैक्यूएशन प्रोग्राम्स इंडियन नेवी ने 2006 में और 2015 में भी चलाए थे। 2016 में ऑपरेशन सुकून चलाया था इंडिया ने, जिससे इंडियंस को वापस लाया गया बेरूत से। 2015 में ऑपरेशन राहत चलाया था इंडियन नेवी ने, जिसमें इंडियंस को वापस लाया यमन से, और केवल इंडियंस को नहीं पाकिस्तानी को और बाकी देश के नागरिक को भी इन इलाकों से बचाया था इंडियन नेवी ने। अभी आया है ऑपरेशन समुद्र सेतु, और इस ऑपरेशन समुद्र सेतु में India oxygen filled cryogenic containers को लेके आ रहा है इंडिया में अब्रॉड से। इंडियन नेवी एक्चुअली में ऑक्सीजन फिल्ड क्रायोजेनिक कंटेनर्स को इंडिया में लेके आ रही है अब्रॉड से, क्योंकि इंडिया में मेडिकल ऑक्सीजन की सीवियर शॉर्टेज हो रही है। कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत बढ़ गए हैं, मेडिकल ऑक्सीजन की जरूरत है, तो बहुत इमरजेंसी बेसिस में मेडिकल ऑक्सीजन को इंडिया में इंपोर्ट किया जा रहा है। तो भाई आईएनएस कोलकाता और आईएनएस तलवार को यहाँ पे डिप्लॉय किया गया है। ये लोग मनामा पोर्ट इन बहरीन पहुंच चुके हैं 30 अप्रैल को। आईएनएस तलवार में 40 metric ton of liquid oxygen भरी जा चुकी है और ये वापस इंडिया अभी के लिए आ रहा है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में various security agencies, various security forces and agencies and their mandate में ये न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज बस एक रिमाइंडर है, ये एक एक्चुअली में न्यूज नहीं है। Publicbuildingandfiresafetyrulesinindia. यहाँ पे बस मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहता हूँ। पिछले कुछ हफ्तों में देखा है आपने इस second wave of corona virus में, first wave of corona virus में बहुत सारे ऐसे इंस्टेंसेस देखने को मिले थे जहां पे हॉस्पिटल बिल्डिंग्स में फायर लग गई थी, और खासकर ये हॉस्पिटल्स वो हैं जहां पे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स एडमिटेड थे।
तो आप समझिए कोविड नाइन्टीन का पेशेंट ऑलरेडी परेशान है, अगर वो हॉस्पिटल में जाके एडमिट है, हॉस्पिटल में जाने किसको अच्छा लगता है, तो वो वहाँ पे अपना इलाज करवा रहा है, उसको लग रहा है कि मैं सेफ जगह पे हूँ, लेकिन वहाँ पे एक्सीडेंट हो जाता है और कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स की जान चली जाती है। ऐसी बहुत सी फायर्स देखने को मिली है विरार रीजन ऑफ मुंबई में, भरूच गुजरात में, मुंब्रा नियर थाने में। तो इस रिस्पेक्ट में एक ध्यान लोगों का जाना चाहिए public building and fire safety rules. मैं आपको यहाँ पे एक चीज याद क्यों दिला रहा हूँ, क्योंकि अगर आप national building code of India देखो तो national building code of India is the main standard fire safety compliance in public building. ये जो national building code of India है ये स्पेशल बिल्डिंग्स को बनाने में और कॉमर्शियल बिल्डिंग्स बनाने को किस प्रकार के टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स को फॉलो करना चाहिए ये बताता है। अभी इस national building code of India का जो पार्ट फोर है वो डील करता है फायर एंड लाइन सेफ्टी से। तो जब भी आप आंसर्स वगैरह लिख रहे हो, आप पब्लिक बिल्डिंग या फायर सेफ्टी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ दिया गया या फायर के इंसिडेंसेस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ दिया गया, तो यहाँ पे आप national building code of India को कोट कर सकते हो, उसके पार्ट फोर को कोट कर सकते हो जहाँ पे फायर और लाइन सेफ्टी के बारे में बात की गई है। ये national building code of India क्या करता है, लोकेशन बताता है बिल्डिंग्स की, ये बताता है कि जो इंडस्ट्रियल और हैजार्डस स्ट्रक्चर्स हैं ये किसी रेजिडेंशियल या बिजनेस बिल्डिंग के अंदर नहीं होने चाहिए। किसी एक पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स या हैजार्डस बिल्डिंग में सर्टिफाइड फायर रेजिस्टेंस मटेरियल को इस्तेमाल करना है, क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए बिल्डिंग्स को डिजाइन करने की। इस कोड में बताया गया कि भाई मैंडेटरी है ऑटोमेटिक फायर डिटेक्शन सिस्टम लगवाना, ड्राई राइजर पाइपलाइंस लगवाना, ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर्स लगवाना, फायरमैन लिफ्ट एस्केप रूट्स लगवाना, ठीक है ना। ये सब चीज़ें भाई इस national building code of India में बताई गई हैं। ऑब्वियस सी बात है इस कोड को हमारी हॉस्पिटल की बिल्डिंग्स में फॉलो नहीं किया गया, तभी ये इंस्टेंसेस हो रहे हैं। हालांकि जो हमारी हॉस्पिटल की बिल्डिंग्स है वो बहुत पुरानी है, लेकिन अप्रोप्रिएट चेंजेस भी नहीं किए गए, इसलिए रेगुलरली हमको इस प्रकार के इंसिडेंसेस फायर में आग लग गई सुनने को मिलते रहते हैं। तो इस national building code of India को याद रखिएगा, इसका पार्ट फोर जो डील करता है फायर एंड लाइन सेफ्टी के साथ, इसको भी याद रखिएगा। ये जो विरार इंसिडेंट है, भरूच इंसिडेंट है, मुंब्रा इंसिडेंट है, इसको अगर आप कोट करते हो और इन इन्फॉर्मेशन को कोट करते हो कंटेक्चुअली किसी आंसर में नंबर मिल सकते हैं। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में security and disaster management news काम आएगी। नेक्स्ट आज की आखिरी news, chief election commissioner of India move supreme court against Madras high court. आपको पता ही है कि कुछ दिन पहले मद्रास की हाई कोर्ट ने यह बोला कि भाई ये जो चीफ इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं, जो इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं इंडिया के, वो पर्सनली रिस्पॉन्सिबल हैं इस पैंडेमिक को फैलाने के लिए। इस इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने प्रॉपर तरीके से इलेक्शंस कंडक्ट नहीं करवाए, पब्लिक रैली होने दी, जिसके चलते कोविड नाइनटीन लिमिट के बाहर फैल गया। तो यहाँ पे अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की है थ्रू स्पेशल लीव पिटीशन, और स्पेशल लीव पिटीशन आती है under article 136 of the constitution. Under article 146 of the constitution supreme court of India special leave grant कर सकता है। मतलब इंडिया के किसी भी कोर्ट में, चाहे वो जुडिशियल हो, क्वासी जुडिशियल हो, इंडिया की कोई भी अथॉरिटी, कोई भी डिक्री, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अपने पास बुला सकता है। वो किसी भी कोर्ट में पास की गई हो, चाहे हाई कोर्ट में, चाहे किसी ट्रिब्यूनल में, चाहे किसी सबॉर्डिनेट कोर्ट में, बस मिलिट्री ट्रिब्यूनल में नहीं पास होनी चाहिए। तो मिलिट्री ट्रिब्यूनल के अलावा इंडिया में जितने भी कोर्ट्स हैं या ट्रिब्यूनल्स हैं, उसके अंदर कोई भी केस के ऊपर सुनवाई चल रही है, कुछ बातचीत चल रही है, डिसीजन दिया गया है, नहीं दिया गया है, उस केस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अपने पास खींच सकता है दो सर्कमस्टांसेस में, जब एक substantial question of law involve हो या फिर ग्रॉस इनजस्टिस हुआ हो। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की डिस्क्रिशनरी पावर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इस पावर को एक्सरसाइज कर भी सकता है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इस पावर को एक्सरसाइज करने से मना भी कर सकता है। यहाँ पे chief election commissioner Madras high court के जो स्टेटमेंट्स हैं उसके अगेंस्ट गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में। मद्रास हाई कोर्ट ने सीधे सीधे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पे ये इल्जाम लगाया है कि इनके ऑफिशियल्स ने रिस्पॉन्सिबल तरीके से फंक्शन नहीं किया है, इसलिए इलेक्शन के दौरान इतना कोरोना फैल गया। इस चीज के अगेंस्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने स्पेशल लीव पिटीशन के थ्रू सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका दायर की है। अब इस रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट क्या एक्शन लेता है, क्या सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन को सही बताता है या मद्रास हाई कोर्ट को सही बताता है, यह आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। जनरल स्टडीज पेपर टू में structure, organisation and functioning of the judiciary में ये न्यूज आपको काम आएगी। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को बहुत कह सकते हैं कॉशन के साथ एक्ट करना पड़ेगा। देखते हैं सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या करता है। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day. Video को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में बताएं, इस चैनल के बारे में बताएं। Good bye.